हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका इंडिया के best experimental channel mister Indian target पर। आज हम लोग करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड Experiment जिसका नाम है Electroplating. मतलब कि एक धातु की परत किसी दूसरे धातु पे चढ़ाना। अगर आप इस छोटे से Experiment को अच्छे से समझ जाते हैं, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। जैसे कि कम मूल्यवान वाली धातु के ऊपर किसी अधिक मूल्यवान वाली धातु की परत चढ़ा देने से वो काफ़ी आकर्षक लगने लगती है, या फिर लोहे की किसी धातु के ऊपर जिंक की प्लेट चढ़ा देने से वो सीधे ऑक्सीजन के संपर्क में नहीं आ पाती है, जिससे कि उसके ऑक्साइड नहीं बन पाते हैं और यही कारण उस पर जंग नहीं लगती है और काफ़ी दिनों तक सेफ बची रहती है। तो Experiment को अच्छे से समझने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ अंत तक, क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है। लेकिन Electroplating करते समय आपको काफ़ी सावधानी रखने की ज़रूरत है, जैसे कि हैंड ग्लव्स या मास्क लगा लेना चाहिए, क्योंकि एसिड जो है काफ़ी खतरनाक होती है और Electroplating करते समय उसमें से धुआं निकलता है, जिससे आपको छींक या खांसी आती है। Electroplating के लिए मैंने लिया है 12 वोल्टेज की DC battery, copper का Wire जिस धातु का हमको Plating करना है, लोहे की एक Kil जिसके ऊपर हम करेंगे Plating, और हमको चाहिए Copper sulphate का विलयन जिसको मैंने खुद घर पे बनाया है। अगर आप भी इसे बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, इसके लिए मैं आपको एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। सबसे पहले हम Copper sulphate को इस कटोरी के अंदर डाल लेते हैं। फिर उसके बाद Kil को इस वाले Wire से जोड़ लेते हैं और इसको जोड़ेंगे Battery के निगेटिव टर्मिनल से। याद रहे कि जिस धातु का हमको Plating करना है उसको जोड़ेंगे पॉजिटिव टर्मिनल से और जिसके ऊपर Plating करना है उसको जोड़ेंगे निगेटिव टर्मिनल से। अब इन दोनों को इस विलयन के अंदर डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि इसका रिएक्शन स्टार्ट हो चुका है। इसको करीब 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर उसके बाद देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है।
फाइनली 2 मिनट हो चुका है। चलिए अब हम लोग इसे निकाल कर देखते हैं। आप देख सकते हैं कि इस पर Plating हो चुकी है। शायद आपको अच्छे से कैमरे में दिखाई ना देता हो, लेकिन इस पर Plating हो चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी इसकी Plating हुई है। एक बार फिर से हम लोग Plating करते हैं, लेकिन इस बार करेंगे हम इस 2 रुपये के सिक्के के ऊपर। Electroplating करते समय आपको याद रखना है कि ये दोनों आपस में चिपकने नहीं चाहिए, नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी जो इसके थ्रू कंप्लीट हो जाएगी और हमारा Electroplating नहीं हो पाएगा। अब हम लोग इसे निकाल कर देखते हैं। आप देख सकते हैं कि इस सिक्के पर भी Plating हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि जिस कॉइन के ऊपर मैंने Plating की थी वो कैसा दिख रहा है और जिसके ऊपर मैंने नहीं की थी वो किस टाइप का दिखाई दे रहा है। अगर आपने वीडियो को अंत तक देखा है तो Electroplating के बारे में आप अच्छे से समझ चुके होंगे। अगर कोई भी डाउट आपको रह जाता तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट क्लियर करने की पूरी से पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आने वाली मेरी कोई भी नेक्स्ट एक्सपेरिमेंटल वीडियो आप मिस न कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।